नमस्कार सातियों, स्वागत है आपका अपनी यूटूब चैनल बीएसेट की क्लासिज में, मैं दिरेंदर, आज किस क्लास में हम बात कर रहेंगे रिजनिंग के प्रस्णों पर, जो आप सभी के लिए, सीजियल के लिए most important प्रस्णों होने वाला है, तो आप सभी को पता ही है कि सीजल की जो expected exam date है वहाद December से start हो रही है तो आप सभी लोग जितने भी students सीजल का exam देने वाले हैं वो सभी लोग अपने reasoning की practice पर लग जाईए तो देखिए पहला question क्या है इसमें पहला question इसमें कहे रहा है कि नीचे चार संख्या योग मदिये गये हैं जिनमें से किसी संदर में एक समान है उनमें से एक आसंगत है तो आसंगत का आपको चयान करना है ठीक है तो आपको बताना है कि इस प्रस्त में आसंगत कौन सा है option A है, option B है, option C है या option D है देखो अगर यहाँ पे option A हम देखें तो उस according, option का जो लाजिक है वो क्या लग रहा है ठीक है, दो गुड़े 5, ना अगर इनमें हम इनको आपस भी गुड़ा कर देत कितना आ रहा है दो गुड़े 5, गुड़े 6, और गुड़ा करने पर कितना आएगा, 6, 35, 32, कितना आएगा, 60 और इस 60 में हम प्लस 1 कर देत कितना आ जाएगा, बताओ, 61 यानि यहाँ पे क्या हो रहा है, इन जो अक्षर है, इनको, इनके मान को यानि इनको अलफ आपस में गुड़ा करके, प्लस 1 कर दे रहा है, जो आ रहा है, उसको लिख रहा है आप देको, अगर आपसम दे में हम देखे, इसमें क्या हो जाएगा, तो 1, गुड़े 6, गुड़े 9, तो इतना गुड़ा करेंगे, कितना आ जाएगा, 904, गुड़े 1, तो कितना आएगा, तो 64, तो 4, गुड़े, चवण, प्लस 1 कर दोगे, कितना आ जाएगा, बताओ, आजाएगा यहां पच्पन लिखा हुआ है वैसे ही अगर हम आगे देखें आपसन नंबर सी में तो दो गुड़े आठ गुड़े नौ अगर इनको गुड़ा कर दें कितना जाएगा 144 और 144 पे प्लस वन कर दें कितना जाएगा बताओ 145 आजाएगा और अगर आपसन डी में हम देखें तो तीन गुड़े दो गुड़े चार तो कितना आएगा चार दुनी आठ तिरीक 24 लिकिन यहां पे लिखा कितना है बताओ लिखा है किसी कूट किसी बिसिस्ट कूट भासा में इंटेरिया को क्या लिकिरा है आर जी वी के जी वी जड के रूप में लिखा जा रहा है तो उसी कोट में फ्लावर को कैसे लिखा जाएगा आप सभी लोग इस प्रस्न का राइट एंसर क्या होगा वह कमेंट बाक में कमेंट करेंगे बताएंगे किस कूशन नेंबर टू का राइट एंसर क्या होगा देखो ध्यान से इसमें अगर हम इसका कोडर निकालें तो कितना और आ रहा है कितना आ रहा है देखो कैसे कूटबद किया जा रहा है किस एकॉर्डिंग इसमें लाजिक क्या लग रहा है तो यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या रहा है देखो पहले लाजिक क्या लग रहा है पर मालूम पढ़ गया तो यहां से असान से प्रस्Just को सालों कर ले जाएंगे R और आपको पता होगा की R क्या है आई आर जो होते हैं वो आपस में क्या होते हैं आप ấy माइनस कर दें, एगर कितना हम? हम माइनस अगर कर दें 14 में एगर 7 गटा दो, कितना आएगा? साथ ही आएगा माइनस कितना हो रहा है? माइनस 7 हो जा रहा है फिर क्यों E और B आपस में क्या होते हैं volcanic आप K और R देखें यहां पहले क्या कर रहा है इसकी बात मीनस साहत कर रहा है फिर फिर म Maisovid में और यहां पर इन दń. और आप पहले नियम क्या होटार किया करेंगा पहले लिए screws सब्सक्राइब न्य होगा W में क्या कर देंगे माइनस साथ कर देंगे तो डोको W का मान कितना होता है 23 और माइनस साथ कर दोगे तो कितना आजाएगा बताईए कितना आजाएगा 16 और 16 किसका होता है P का होता है फिर E का पोजिट क्या हो जाएगा V और R में कर देंगे माइनस साथ तो अठारा कितना आजाएगा बता हो ग्यारा तो इस प्रस्ण का जो राइट एंसर हो जाएगा U E L P V K यानि option number D option number D इस प्रस्ण का राइट एंसर हो जाएगा चलिए आगे देखते है question number third आप सभी लोग class को एक बार जोड़ार share कर दीजे आपने दोस्तों के साथ share कर दीजे एक बार हाँ देखो क्या आगए राइस में question number third में आपको यहाँ पर बताना है कि जो प्रस्ण की अस्थान पर है प्रस्ण की अस्थान पर क्या आएगा ये आपकी प्रस्ण आकरिती है और ये आपकी उत्तर आकरिती है और आपको बताना है कि option A होगा या option B होगा या option C होगा या option D होगा ठीक है तो आप लोग बताईए इस प्रस्ण का right answer क्या होगा बताईए सभी लोग देखो अगर arrow हम देखें तो इस जो arrow का जो direction हो क्या हो रहा है ये जो arrow है ये इसमें आकर कहा जा रही नीचे यानि कैसे आ रही 90 degree clockwise गुम रही है 90 degree clockwise फिर यहां पर 90 degree clockwise यहां पहुंच आईगी तो अब जो arrow आएगी वो 90 degree clockwise गुमेगी तो उपर पहुंचेगी कहां पर उपर इस टाइप में arrow का क्या होगा arrow हमारी होगी और सभी देखो ए वालत बिलकुल होगा नहीं बी और सी और डी हो सकते हैं ये तो बिलकुल हो ही नी पाएगा अब देखो यहां पर देखो इसमें यह कहां पहुंच गया उपर लेकिन जब यह उपर पहुंच रहा है फिर में जो blank है जो काला है यह काला कहां पहुंच जा रहा है इस साइड़ आ जा रहा है ठीक है गुम कर इधर हो रहा है और जो यह गोला है इसमें जो काला पूरा य सबस्क्राइब आपको किस option में है? तो option B में भी है केवाल B में ही है ना? केवाल B में है तो B वाला हमारा क्या हो जाएगा? Option सही हो जाएगा देखो यहाँ पे यह क्या है? यह ज़र black है और इधर क्या है? वाइट है तो इस condition में हमारा right answer क्या हो जाएगा? Option नमबर B 20 प्रस्ण का right answer हो जाएगा आईए आगे देखतें question number 4 4 में कहे रहा है कि वहाँ बिकल पुचुने जो तीसरे सब्द से उसी प्रकार संबंदित है जिस प्रकार दूसरा सब्द पहले सब्द संबंदित है बताओ क्या होगा Question number 4 का correct option क्या होगा प्रफुलित उदास सांत करना question mark बताइए बड़ा अच्छा question है आप सभी लोग प्लीज एक बार जोड़ा share कर दीज़े session को ताकि सभी लोग इससे जुड़ जाएं देखिए यहाँ पे कह रहा है प्रफुलित उदास तो प्रफुलित का जो बिलोम होता है सांत करना का बिलोम क्या होगा भड़काना तो राइट एंसर क्या होगा इस प्रस्न का option number D सभी लोग का सही आ रहा है D क्या होगा बिल्कुल सही हो जाएगा D इस प्रस्न का राइट एंसर होगा क्योंकि प्रफुलित का बिलोम क्या होगा उदास ऐसे सांत करना का भिलोम क्या होगा भड़काना ठीक है आईए आगे देखते कुस्टन नंबर 5 की ओर कुस्टन नंबर 5 में क्या है कुस्टन नंबर 5 में आपको बताना है कि कुस्टन मार के अस्थान पर क्या आएगा दिये गए पिकलपों में से वह वन समूर चुने जो निम्दले की सिंकला में प्रस्न चिन्न के अस्थान पर आएगा बताओ क्या होगा कुस्टर नमबर 5 का जो राइट एंसर होगा वो क्या होगा ये आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे दिखे ध्यान से अगर देखे तो दी वी ना या दी और आई की हम तुलना करने तो क्या हो रहा है दी और आई दी के मान 4 होगा आई के मान 9 तो यहां पर क्या रहा है बताओ कर रहा है प्लस 5 कर दे रहा है प्लस 5 कर रहा है तो क्या हो जाएगा 9 हो जाएगा ऐसे I में और N में देखें तो यहां भी क्या हो रहा है…… फिर N और S में देखें तो यहां भी क्या हो रहा है…… S और S और S में क्या कर देंगे ? प्लस 5 क्योंकि लगा तर सिंकला प्लस 5 की हो रही है जो पहला हमारा डेटर है तो वहां भी हम लाश्ट में क्या कर देंगे प्लस 5 और 19 में 5 जोड़ोगे 24 आएगा और 24 किसका मानों था एक्स का होता है तो जितने हमारे A और D या नकिया होगा गलत हो जाएगा तो बच्छे कौन दो अफसें डीम और कितना ऊचें बुर्टा और G INF option बचर आइकों सा option number B आगे solve करने की जरूरत भी नहीं है तो इस प्रस्ण का right answer क्या हो जाएगा option number B हाँ जिन लोग का B आ रहा है उन लोग का बहुत अच्छा है आगे रेखिए question number 6 question number 6 आपको बताना है कि ये question मार के स्थान पर क्या आएगा question मार के स्थान पर क्या आएगा ये आप लोग बताईए ठीक है सभी लोग इस प्रस्ण का right answer comment box में comment करेंगे हाँ बताईए क्या होगा तो इस प्रस्ण का right answer क्या होगा देखो अगर इधर से हम तुलना करें इधर से या इधर से क्योंकि इधर से भी तुलना हो सकती है इधर से भी हो सकती है कहीं से भी करो लेगे answer हमाई चाहिए देखो ध्यास से अगर इधर कम तुलना करें तो साथ गुड़े चार कर दें सच योग 28 ठीक है कितना वह 28 और 9 दुनी 18 अगर दोनों माइनस कर दें ना 9 गुड़े 2 इन दोनों को माइनस कर दें सच योग 28 हो जाएगा माइनस 9 दुनी 18 तो कितना आ जाएगा बताओ गटाने पर 10 तो यहाँ पर 10 लिख रहा है क्या आगी नियम फालो कर रहा है देखो 35 गुड़े 4 उसके बाद माइनस 24 गुड़े 2 ठीक है तो 35 गुड़े 4 करोगे तो 4, 25, 20, 4, 3, 12, 14 कितना आ जाएगा 140 अब यहाँ पर 24 दुन गटाने पर क्या बानबे आ रहा है तो हाँ गटाने पर कितना आ रहा है बानबे इसका मतलब नियम हमारा सही है नियम फालो कर रहा है तो ऐसे यहाँ भी इस प्रस्न में हम कुशन मार के अस्थान पर क्या आएगा यह निकाल सकते हैं ठीक है आईए देखते हैं आईए जाएगा 28 और 52 में 28 घटा दोगे तो कितना जाएगा बताओ 24 तो इस प्रस्ण का जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा option number D डी इस प्रस्ण का right answer होगा आईए आगे देखते है question number 7 की ओर 7 में क्या है तो 7 प्रस्ण कभी गलत नहीं होगे आप सभी लोग प्रस्ण पढ़िए उसकी बाद हम दिखाते हैं इसका option क्या है देखिए इसमें क्या रहा है कि स्वाती स्वाती अनिल की इकलौती बहन अक्छरा की बेटी है अनिल की मा गवरी है कामिनी गवरी की मा है कामिनी का पती गवरो है पूनम गवरो की सास है पूनम गवरों की सास है तो स्वाती का गवरों से क्या संबंद है तो आप सभी लोग बताएंगे अच्छा प्रस्थन है रख संबंद का अच़्ा प्रस्थन है तो आप लोग बताएंगे option A होगा, option B होगा option C होगा, या option D होगा देखो धियान से स्वाती क्या है अनिल की इकलोती बहन अक्षरा की बेटी तो पहले हम क्या लाएंगे अनिल की बेटी लाएंगे ठीक है तो यहाँ पर क्यों आ गया अनिल स्वरी अनिल की क्या हैंगी अनिल की बहन आएगी तो अनिल हो गया यह अनिल की बहन आ जाएंगी तो यह कौन आईगी अनिल की बहन अक्षरा अब स्वाती जो है वो क्या है अनिल की बहन अनिल की इकलोती बहन है इसका मतलब अक्षरा सिर्फ इनकी इकलोती बहन होगी और इसके अलामा कोई बहन नहीं होगी अक्षरा की बेटी को ने बताओ स्वाती स्वाती आ गई चलो कोई दिकत नहीं फिर यहां पर कह रहा है कि अनिल की मा गौरी है तो अनिल की मम्मी को लाओ यहां पर कौन आए अनिल की मा गौरी यहां पर कौन आगे अनिल की मा गौरी ठीक है उसकी बाद फिर कह रहा है कामिनी गौरी की मा है, तो कामिनी अब गौरी की मा भी आ गई, तो कामिनी कहा जाएंगी, इनके उपर हो जाएंगी, कामिनी जो है, हो क्या है, अनिल की, गौरी की मा हो गई, फिर कह रहा है, कामिनी का पती गौरो है, तो कामिनी का भीवा करवा दिजे, इनका पती कोन आ जाएगा, गौरों आ जाएंगे ठीक है ये इनके husband हो गए उसके बात कह रहा है कि पूनम गौरों की सास है अब देखो पूनम गौरों की सास कब होगी अगर आपका बीवा हुआ है तो आपकी सास कौन होगी आपको पता होगा आपकी wife की मम्मी इसका मतलब यह है कामिनी की मम्मी कोने स्वाति का गौरों से तो सास का की ओर आओगे तो स्वाति का रसंबंद बताना है गौरों से यानि स्वाति गौरों की क्या लगेंगी अब देखो ये इनकी बेटी है और ये क्या है इनकी बेटी का बेटा है तो आपको पता होगा कि उस recording उस recording ये क्या होगी बताईए ये ह रहए होगी पर नातिन होंगी क्योंकि बेटी का क्या है ये पीटी के बेटे की बेटी की बेटी की बेटी है ना तो क्या होगा option number C इस प्रस्ण का right answer हो जाएगा ठीक है चलिए आगे देखते हैं question number 8 8 में कह रहा है कि नीचे 4 वर्ण समू दिये गए हैं जिनमें से 3 किसी संदर में एक समान है और उनमें से एक असंगत है तो असंगत का one समू चयन करें बताएगे क्या होगा इस प्रस्ण का right answer क्या होगा आप सभी लोग बताएंगे देखे ध्यान से क्या है कि इसमें तो G और अगरम D में देखें तो G और D संबंद क्यों बन रहा है माइनस 3 हो रहा है ना माइनस 3 डी और A माइनस 3 और A और W कितना हो जाएगा मताओ माइनस 4 कितना हो रहा है माइनस 4 आप देखो यहां पर माली करा हूं इसको बी वाला अपसंद C Z W T C और Z में देखें यहां भी कितना हो रहा है माइनस 3 Z और W माइनस 3 और W और T माइनस 3 फिर C आपसं देखें स P M Z यहां भी क्या हो रहा है, minus 3 हो रहा है, यहां भी क्या हो रहा है, minus 3, फिर यहां भी क्या हुआ, minus 3, अब यहां पर देखेंगे D option में, तो D option में क्या हो रहा है, यहां भी कितना हुआ, minus 3 हुआ, यहां भी कितना हुआ, minus 3 हुआ, यहां भी कितना हुआ, minus 3, सब में minus 3 हो रहा है, लेकिन option A में एक अस्थान पर last में कितना हो गया, minus 4, इसका मतलब correct option क्या होगा, option number A होगा, 8 का right answer option number A, A क्या है, असंगत है, आईए आगे देखते, question number 9, 9 में कह रहा है कि अच्छोरों के उस स्वयोजन का कोचुने, जो दीगरी स्रिंखला में रिक्त अस्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर स्रिंखला को पूरा करेगा, बताओ क्या होगा, question number 9 का correct option क्या होगा, question number 9, correct option, आप सभी लोग बताएंगे, क्या होगा, option A होगा, B होगा, C और D, देखो जब ऐसी स्रिंखला आती है, alphabetical जो मारी स्रिस होती है, उस according, हम क्या करते हैं यापे, इनके numbers, आफ लेटर को चेक करते हैं, कितने numbers हो रहे हैं, तो यहापे कितने हो रहे हैं, बताओ, 20 हो रहे हैं, 20 हो रहे हैं, और 20 लगर हो रहे हैं, इसको हम 5 into 4 में divide कर सकते हैं, या तो 4 into 5 में divide कर सकते हैं, ठीक है, तो देखो यहापे कुछ आपको मिल रहा है, कामन, तो यहापे देखो T के पहले क्या आया है, T के पहले Q आया है, और M के बाद क्या आया है, M के बाद आपको यहापे L मिल ना इसका मतला यहां पर क्या यह आएगा MLTQ Q के पहले क्या है T Q के पहले क्या है T OR P के बाद क्या है यहां पर आ रहाए यहांПर इसका मतल बसन अरहाएगा MLQTR Pak quicker फिर MLTQr Lazareisha is this is공ignant MLTQR यानि इसमें जो सीरिज बन रही है MLTQR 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 तो बताओ क्या मिला हमको L मिला, फिर R मिला, फिर T मिला, फिर L मिला, फिर R मिला, फिर L, फिर Q अब देखो किस option में आ रही है option A आ रहा है, B आ रहा है, C क्या तो L, R, T, फिर L, R, L, Q यानि option number C आगे रहते है, question number 10 question number 10 यहाँ देखी क्या है तो यहाँ पे P और N में एक दरपण प्रद्विम रखा हुआ है यहाँ पे एक दरपण रखा हुआ है और आप से पूछ रहा है कि जो लिखा हुआ है, ठीक है यह लिखा हुआ है तो यह दरपण में किस प्रकार दिखाई देगा और यह 4 option दे रखे हैं बताओ क्या होगा A होगा, B होगा, C होगा या D होगा अब देखो दरपण में इसको देखोगे तो N उल्टा होगा तो N तो इस प्रकार दिखेगा लेकिन यहाँ पर C और D तो हो नहीं पाए क्योंकि P नहीं आएगा पहले-पहले क्या आएगा N बनेगा ही जो पास में यो पास बनेगा जो दूर हो दूर बनेगा फिर क्या आएगा O दोनों में O सही है I आएगा I दोनों में सही है T आएगा T दोनों में सरी है लेकिन फिर देखो P आएगा यहाँ पर क्या आएगा I तो कि पहले क्या आएगा P ही आएगा I नहीं आएगा तो उस recording option B क्या होगा गलत तो बचा कौन option number A तो इस प्रस्थन का जो right answer हो जाएगा वो क्या हो जाएगा option number A आएगे देखते हैं question number next question number 11 देखिए यहाँ पर कुछ हमको कथन दिया है और यह हमको चार option दे रखे हैं कुछ tool tumbler है फिर कुछ tumbler grinder है तो आप लोग बताएगे कि इसका जो सही when R1 होगा वो क्या बनेगा option A होगा या option B होगा option C होगा या option D होगा बताएगे ग्यारा नंबर प्रश्म का right answer क्या होगा आप सभी लोग इसका right answer comment करेंगे बताओ क्या होगा देखो कुछ इस tool क्या है तंबलर है तो इसको हम डाग्राम से बनाए तो क्या बनेगा कुछ इस tool क्या बनेगा tumbler बनेगा फिर कहा रहा है कुछ टंबलर ग्राइंडर है तो तंबलर क्या हो जाएगा ग्राइंडर क्राइंडर तो इस में right answer क्या हो जाएगा option नंबर ए तो इस है यह लिख रहा है और फिर कह रहा है कि sort & को लिख रहा है यह के रूप में कुड़बद किया गया है तो उसी भासा में ठीक है रेफ्यूजल को कैसे कुड़बद किया जाएगा बताओ क्या होगा कि कुछच्छन नमबर 12 का जो तो correct option होगा और क्या होगा और अच्छा question है अच्छा प्रस्ट में coding decoding आपके exam में आ जुगा है बताओ क्या है देखो ध्यान से यहाँ पर देखे तो आ यहाँ पर पी है लेकिन यहाँ पर लिखा कितना है 11 तो आपके दिमाग में एक बात यहाँ पर आ रही होगी तो पी का मान तो 16 होता है लेकिन पी का जो opposite होता हो क्या होता है के और के का मान क्या होता है 11 आर का opposite आई और आई का मान 9 आ आप पोजिट की जो मान है उनको लिख रहा है ठीक है अब देखो यहां पर शेक करो S का पोजिट क्या होगा S का मान कितना है 18 सोरी कितना होता है 8 होता है फिर यहां पर S का मान क्या होगा H का opposite क्या होगा S और S का मान 19 तो आपको clear हो गया होगा कि यहाँ पर हो क्या रहा है चल क्या रहा है opposite के मान को लिख रहा है तो ऐसे हिम क्या करेंगे R का जो opposite है वो क्या है बताओ I, I का मान 9 E का opposite क्या है V और B का मान होता है 22, F का opposite U, U का मान 21 U का पोजिट F, F कमान 6 S का पोजिट H, H कमान कितना हो जाएगा 8 A का पोजिट Z और Z कमान 26 L का पोजिट O और O कमान 15 तो इस प्रस्ण का जो राइट एंसर होगा वो क्या हो जाएगा 9 टिपल 2 तो एक ही में है कौन सा? option number D option number D इस प्रस्ण का right answer हो जाएगा आईए आगे देखते हैं question number 13 की ओर बताएए 13 number question में आपको बताना है कि वह बिकल्प आकरिती चुने जिसमें दे गई आकरिती में सन्नहीत है दे गई आकरित सन्नहीत है लेकिन आकरित को रोटेट नहीं करना है बताओ क्या होगा question number 13 का right answer option A होगा option B होगा option C होगा या option D होगा देखो यह तो बिल्कुल होगा ही नहीं तोकि A हम निकाल नहीं सकते भी न रोटेट किये लेकिन आपको रोटेट नहीं करना है अब देखो B चेक करो उसे प्रस्त का इसका मतलब C से क्या हो जाएगा यह निकल जाएगा तो C इस परस्त का right answer हो जाएगा आगे देखते ही push day number 14 चौदा में कह रहा है कि नीचे चार सब्द दिये गए हैं जिन में से तीन किसी संदर में एक समान है और उन में से एक असंगत है तो उस असंगत सब्द का चैयन करें बताएए क्या होगा कुश्टर नेबर चौदा का राइट एसर क्या होगा अडचन डालना वर्जित करना अनुग्या देना अटकाना ठीक है अटकाना क्या होगा बताओ बताएए चौदा का राइट एसर क्या होगा ठीक है देखो अडचन डालना वर्जित करना और अटकाना ये तीनों क्या है तीनों एक समान है लेकिन अनुग्या देना एक क्या है ये अलग है तो राइट एंसर क्या होगा इसका आफसर नंबर सी इस प्रस्ण का राइट एंसर हो जाएगा नेश देखो 15 में आपको बताना है कि गणती संक्रियाओं या गणती चिन्हों का वासही स्योजन चुने जिसे क्रमिक रूप से इस्टार चिन्हों के अस्थान पर रखने से समी करण संतुलित हो जाएगा बताओ क्या होगा तो ऐसा प्रस्ण है जिसमें सभी आप्शन को चेक करना ही पड़ेगा आप्शन ए होगा या डी होगा या बी होगा या सी होगा बताइए क्या होगा इस प्रस्ण का राइट एंसर तो इस प्रस्ण का जो राइट एंसर होगा हो क्या हो जाएगा आप्शन नमबर डी कैसे ह अगर यहाँ पर हम देखें इसको तो 221 माइनस स्वरी क्या आएगा भागे 17 गुड़े 12 माइनस 130 प्लस 24 बराबर 50 इसको अगर हम यहाँ पर डिवाइट कर दें कितना जाएगा गुड़े 12 माइनस 130 प्लस 24 बराबर 50 गुड़ा करोगे तो बारती आए 36 बचा 3 बारती पंद्रा कितना होगा 156 माइनस 130 प्लस 24 बराबर 50 24 और 56 जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा बताओ 180 माइनस 130 बराबर 50 ठीक है तो 180 और 30 गटाओ कितना जाएगा बताओ 180 और गटाओ कि 130 तो कितना जाएगा 50 तो इसका मतलब D वाला हमें यापर रखें समी करण तो इस तरीके से यह हमारा प्रस्न का राइट आइसर हो जाएगा ठीक है आगे आगे देखते हैं कुछ्छन नंबर 16 16 में आपको बताना है कि इस आकरित में त्रैंगल कितने हैं इस आक रितन में त्रैंगल कितने हैं दी गई आकरित में कितने त्रिभूजें बताओ 32 26 28 और 30 आपसर म बताए क्या होगा क्या होगा किस प्रस्न का राइट एंसर किस अब Philippines और तरीके से इसको हम काटके अलग कर सकते हैं, इस तरीके से, ये, ना, और एक इस तरीके से मैं इसको कलर चिंद कर दिखा रहा हूँ आपको, एक इतना हम काटके अलग कर सकते हैं, इतना, ठीक है, और देखो, और हम क्या कर सकते हैं, और देखो, और एक इस तरीके से इसको हम का अलग कर सकते हैं ठीक है अगर हमें एक अलग करें तो उस according ये देखो एक अलग करते हैं ऐसे तो एक में कितना बन रहा है तीन और यहां बन कितने रहे हैं चार तो कितना हो जाएगा बताओ गुड़े चार कर दोगे तो कितना जाएगा बारा, और जैसे बारा यहाँ पे बना है, वैसे बारा यहाँ भी बनेगा, ठीक है, तो बारा यह, बारा यह, कितना हो गया बताओ, बारा प्लस बारा, कितना हो गया, 24, ठीक है, अब आगे देखो, और क्या बन रहा है, एक यह बना, एक यह बना, एक यह बना, एक यह बना, क तो 28 प्लस 4 और कर दोगे तो कितना आ जाएगा 32 क्या और बन रहा है क्या और बन रहा है नहीं तो 32 इस परस्ट का राइट आइसर हो जाएगा यानि इसमें फुल टोटल 32 ट्रेंगल बन रहे हैं ठीक है चलिए आगे देखते हैं कुश्चन नंबर 17 17 में कह रहा है कि वहाँ सही बिकल्ब चुने जो दिये गए सब्दों को उस क्रम में वे अंग्रेजी सब्दों कोस में आते हैं बताओ उस सब्द उस क्रम में आपको रखना है जिस क्रम में वे अंग्रेजी वडमाला के अंतरगत आते हैं बताओ क्या होगा आफसन ए होगा य आर ई सब में में उसकी बाद देखो यहां पर I 3 में कामन है ना this तो पहले पहले जाएगा इने फाइगा पहले नंबर पर किक है पो बीनिटेंडर और यहां तो यह आ जाएगा 3rd number पर फिर दोनों में V कामने तो V यहाँ पर A है जिसका मतलब यह आ जाएगा 4th number पर तो यह आ जाएगा 5 number पर ठीक है अब देखो ध्यान से देखो तो इसमें क्या आ जाएगा 5 5 के बाद 3 3 के बाद 2 2 के बाद 1 तो इस प्रस्ण का जो राइट एंसर होगा 5 3 2 1 4 5 3 2 1 4 यानि option number A option number A इस प्रस्ण का राइट एंसर हो जाएगा आएगे देखते है देखो अगला कुश्चन क्या है कुश्चन अबर 18 18 में कह रहा है कि उस विकल्प का चैन कीजिए जिसके सब्दों के मद वही संबंद है जो दियेगे सब्दों के सब्दों के मद बिल्ली बिलाउटा तो सबी लोग बताईए इस प्रस्ण का राइट एंसर क्या है बिल्ली बिलाउटा देखो बिल्ली का जो बच्चा होता है उसको हम क्या बोलते है बिलाउटा बोलते हैं वैसे ही एगर हम देखें तो गाये के बच्ची को क्या बलते हैं गाये के बच्ची को बोलते हैं बचला तो इस प्रस्न का जो right answer होगा वो क्या हो जाएगा option number B option number B इस प्रस्न का right answer हो जाएगा ठीक है आगे देखो next question number 19 तो 19 जो है ये paper cutting and folding का है तो आपको बताना है कि एक paper हमने लिया हमने इसको फिर ऐसे fold कर दिया फिर हमने इसको ऐसे fold कर दिया फिर ऐसे fold करने के बाद हमने दो cut किया एक cut ये और एक cut ये तो अब बताइए खोलने के बाद इसमें कौन सी आकरिती बनेगी क्या D बनेगी, क्या B बनेगी, क्या C बनेगी, क्या A बनेगा बताइए इस प्रस्न का right answer क्या होगा तो आपके दिमाग में बात आ रही होगी क्योंकि D तो हो नहीं पाएगा क्यों क्योंकि दोने पास में नहीं आ पाएगे देखो यहां पर दूर इतना गयब है, पास्त हो नहीं पाएगा, इसका मतलब D बिल्कुल नहीं होगा, क्या आप भी हो सकता है, देखो बीच में जो A आकरिती बंद आईए, ये बिल्कुल नहीं बन पाएगी, तो D भी नहीं होगा, बचे कौन, A और C, अब ये बताईए, A ह थोड़ा सांतर है, आप सभी लोग बताएं, A होगा या C होगा, ध्यान समझो, देखो ध्यान से अगर हम देखें तो उस एकार्डिंग, क्या A बन पाएगा, ये वर्ग बन रहा है, ये क्या बन रहा है, लेकिन इसमें अगर देखोगे आप, तो ये वर्ग क्या है, ये थो हलका से ये बड़ा बनेगा, आयात के हिजाब से वर्ग नहीं बनेगा, तो A नहीं होगा, कौन सा होगा, आप सन नमबर C, आप सन नमबर C इस प्रस्न का राइच एंसर हो जाएगा, ठीक है, आगे देखो कुछन नमबर 20, 20 में कह रहा है, नीचे चार संख्या युग्म दि करें, मतलब यह क्या होगा, कुछन नमबर 20 का राइच एंसर क्या होगा, देखो अगर पहला अपसन के इनके मान को हम आपस में आड़ कर दें तो, 7, 9, फिर 7, आड़ करने पर कितना आ रहा है, 14 और 9, कितना आगा, 23, और इसको आड़ कर दें तो, 6, 7, 9, यहाँ पर आड़ कर दो कितना आजाएगा, 16 और 6 कितना होगा, 22, तो 23 और 22 अगर मानस कर दोगे, कितना आएगा, एक, ठीक है, तो इसमें इन दोनुक वड़ाने पर कितना आ रहा है, 1 आ रहा है, यहाँ भी देखो, 7, 9, 9, 7, कितना होजाएगा, 16, अगर मानस कितना कर दें, इसको जोड़ो, कितना आएगा, 16 और 9 कितना होगा, 15, तो मानस करने पर यहाँ भी बना रहा है, ऐसे यहाँ पर देखी, तो यहाँ पर 9, 10, 11, यहाँ पर 7, 8, और 8, और 7, कितना होगा, 15, मानस करने पर कितना होगा, मानस करने पर कितना होगा, मानस करने पर कितना होगा, मानस करने पर कितना कौन सा है option number C तो option number C इस प्रस्ण का right answer हो जाएगा ठीक है आएए आगे देखते है question number 21 21 में क्या है 21 में कह रहा है कि वह अभी कल को चुने जो 34 संख्या से उसी प्रकार संबंदित है जिस प्रकार दूसरी संख्या से पहली संख्या और 6 संख्या से 5 संख्या संबंदित है बताओ क्या होगा इस प्रस्ण का right answer क्या होगा आप सभी लोग बताएंगे बहुत ही अच्छा कुछन है अगर दिमार कुआ तक पहुँचिया तो आप असानी से सिकेंडों में साल कर लेंगे और अगर को अभी छोड़ दीजिए लेकिन जब दुबारा आप साल करोगे लास्ट में तो आपको असानी से आ सकता है यह नहीं कि हाँ बिना साल करके हटेंगे नहीं तो आपका टाइम खराब होगा तो यह आपको ध्यान रतना है देखो यहां पर देखे तो चार और दो गुड़ा कर दें कितना होगा आठ यह 8 लिखा हुआ है देखो आईसे यहां पर देखे तो 9 और 2 कितना 18 यहां पर 18 लिखा हुआ है आप यहां पर मिंदोनों को गुड़ा कर देंगे जो आएगा कुश्चन मारके स्थान पर आ जाएगा तो 5 गुड़े 2 कितना आज आजेगा बताओ 10 तो इस प्रस्न का right answer हो जाएगा option number B दस इस प्रस्न का right answer हो जाएगा ठीक है आईए आगे देखते है question number 22 22 सिंखला से है इसमें कहरा है कि दिये गए भी कलपों में से वा संख्या चुने जो निम्दलिकी सिंखला में प्रस्न चिन के अस्थान पर आएगा पताओ क्या होगा क्या आएगा प्रस्न के अस्थान पर यहाँ पर क्या आएगा A आएगा B आएगा C आएगा या D आएगा सभी लोग comment करिए fast और सभी लोग share कर दीजे प्लीज एक बार सभी लोग share कर दीजे एक बार session को देखो 18 और यहांपे देखे 36 तो कित्ना मुडे 2 एक बार ओगे बी देखे इना 58 हो गारे लोग किहां बी प्लस कड़ूरा है यहाँग बार प्लस तीन यहां भी हो रहा है तो इस प्रस्ण का राइट एंसर क्या हो जाएगा option number c बात्तर इस प्रस्ण का right answer होगा देखे 20 तेज जो है यह क्या है मारा यह dice का है तो इसमें कह़रा है कि उस घनों का chain करें जिन्हें दीगई seat को line पर मोड़ कर बनाया जा सकता है यह है आपका option अब नुग बताईए ईसको किसको में बना सकते हैं एक को बना सकते हैं का होगा right answer अब हम बताये हैं आपको कि कोई भी अगर dice होगा या घं होगा तो अगर जो भी opposite सताय हैं वो एक साथ छुप MP नहीं सकती और ना ही एक साथ दिख सकती और जो पडोसी है वह एक साथ कभी नहीं आएगी ठीक है जो पडोसी है वो बिपरीत नहीं हो सकती ठीक है ये आपको ध्यान देना होगा अब देखो यहाँ पर इमग देखें तो दो का बिपरीत क्या होगा आप देहांसे अगर हम यहां पर देखें, तो उस एक गार्डिंग, जो ए वाला है, यानि यहां पर अगर है, तो इसका जो blank है, छुपा होगा, नीचे होगा, बिल्कुल सही है, अगर यह लिखा हुआ अगर है, उसका हो सकता है, जो यह blank है, ठीक है, क्योंकि छुपेगा, फ अगर यह बिंदी वाला दिखा है इसका मतलब ब्लैंक वाला भी चुपा होगा, यह भी चुपा है, दो अगर नहीं दिखा है, इसका मतलब क्या दिख रहा है बताओ, क्या दिख रहा है जो ब्लैंक वाला यहां पर दिख रहा है, दो नहीं दिखा, तो B वाला बन सकता है, जो को C चेक करीए अगर दो दिखा तो blank वाला क्या होगा चुपा होगा चुपा है यहां आगे देखो D वाला बन जाएगा तो इसमें correct क्या हो जाएगा सभी क्या होगे बनेंगे सभी A Ö Kyo T क्या होगे इसको हम बना सकते हैं इस अक्रतों इसमें तो राइट-एंस्वर क्या हो जाएगा।ular नमबर 24 कि कंच और देख्षैनों है कि वह विकलप चूने जिसमें संख्याएं एक दूसरे से उसी प्रकार संबंदित हैं जैसे नीचे दिये गए सेट की संख्याएं एक दूसरे संबंदित हैं बताओ 24 का राइट एंसर क्या होगा हाँ प्रस्थ संख्या 24 का राइट एंसर क्या होगा option A होगा, B होगा, C होगा, या D होगा देखे इसमें, ध्यान से एकर देखें, तो चार जो है, जो है, क्या कर देएिसमें हैं इन चार को पर कितना आएगा, टीन सो तेज़ART और चार का स्क्वायर करो के कितना आएगा 16 और इस तरही किसे इसको एड़ कर दोूगे कितना हैगा 569 बिल्कुल हमारा नियम सही है अब देखो कौन सा option इस तरीके से solve है 10 का square 100 और 3 का square 3 तरीक कनोज़े 27 क्या आएगा नहीं आएगा तो option A नहीं होगा 6 करिए 6 का square कितना होगा 36 और 8 का square 512 sorry 8 का cube 512 add करने पर कितना आ रहा है तो add करने पर 548 आरा इसका मतलब option B इस प्रस्न का right answer हो जाएगा तो इस प्रस्न का जो right answer होगा और क्या होगा option number B आएए आगे देखतें question number 25 ठीक है देखो 25 में क्या है यह statement आपको दिया है यह हमने यहाँ पर लिखा है ठीक है आप बताएए इसमे right answer क्या होगा 25 का right answer क्या होगा सभी लोग बताएएगे देखो ध्यान से अगर देखे तो यहाँ पर कह रहा है सभी punk के heater है यानि इसकर समदेखते हैं सभी purifier heater है तो purifier heater कहा है purifier यहाँ पर heater यहाँ पर first और third को add करें दोनों में common कुछ मिल रहा है नहीं first और third को add करने के लिए हमको second की सायता लेनी पड़ेगी दोनों में cooler cooler का मने cooler और cooler क्या हो जाएगा cancel punk के और punk के यह भी cancel हो जाएगा तो सभी purifier क्या heater है तो पहला वाला हमारा सही हो जाएगा अगर सभी purifier heater है तो कुछ purifier heater दे है इसका मतलפ दुसरा वाला भी क्या है सही है तीसरा कहरा कुछ heater cooler है देखो heater cooler कहां पर है तो cooler यहाँ पर है heater यहाँ पर है यानि first और second से हम इसको निकाल सकते है दोनों में कामन क्या है? पंखे, पंखे दोनों कड़ जाएगा तो कुछ heater, cooler क्या होगा? हाँ, बिल्कुछ होगा तीसरा भी सही हो जाएगा चौत्हा कहारा है, सभी cooler heater है देख उस क्या सभी cooler heater है? हाँ, cooler के पास 100 है यह heater के पास 50 हमको यहाँ पे cooler के पास 100 चाहिए heater के पास 50 चाहिए तो सभी cooler heater निकल जाएगा यानि इसमें क्या हो जाएगा इसमें हो जाएगा सभी हमारा सही है तो option number E क्या है सही है सभी हमारा क्या हो जाएगा निसकर सभी हमारे सत्य है तो option number E हमारा क्या हो जाएगा आपसे पूछ रहा है किसी कूट भासा में टार्च को लिखा जाए UNPSDI और बेस्ट को लिखा जाए CDFTU तो बताईए मार्क्स को क्या लिखा जाएगा, मार्क्स को क्या लिखा जाएगा, बताओ क्या होगा देखो T-O-R-C-H क्या लिखा गया है इसको U-N-P-S-D और क्या लिखा गया है आई ठीक है ऐसे ही BEST को क्या लिखा गया है BEST को लिखा गया है C-D-F-E-U तो आप लोग बताएं इस प्रस्न का राइट एंसर क्या होगा अभी लोग कमेंट करेंगे देखो ध्यान से इसमें क्या आ रहा है तो एक इसमें क्या रहा है ज्यादा आ रहा है तो T हम देखने तो T और U क्या हो रहा है प्लस 1 और O और N में देखने कितना हो रहा है हो रहा है माइनस 1 क्या हो रहा है माइनस 1 ठीक है, उसके बाद देखिए, उसके बाद यहाँ पे O और P, तो एक साथ यहाँ पे कर दे रहा है, O और N, यानि जो N है, देखो यहाँ पे, जो N है, इसको दो कर दे रहा है, N, यहाँ पे क्या लिखा है, N लिखा है, फिर P लिखा है, तो O में क्या किया है, एक बार यहाँ minus 1 किया है एक बार plus 1 किया है ठीक है फिर R में R1 R क्या किया प्लस 1 किया फिर C और D plus 1 फिर H और I plus 1 ऐसे ताइपसर B best में क्या है best में C क्या लिखा है plus 1 फिर e और d दोनों क्या कर दोगे एक बार minus एक बार plus 1 तो e में एक बार कर दोगे minus 1 तो क्या जाएगा d और एक बार plus 1 कर दोगे क्या जाएगा f आजाएगा ऐसे कर दोगे s में तो क्या जाएगा plus 1 तो क्या जाएगा t t में कर दोगे plus 1 तो क्या जाएगा u यहां पर लग रहा है तो यहां में यहां यहां मार्क्सक्म नायगा यहां पर 2 में क्याकरना इętक क्लस न्यां प्लस मघ याए क्या आजाएगा S T आजाएगा ठीक है तो इस प्रस्ण का राइट एंसर क्या होगा N Z B S L T N Z B S L T यानि option number B option number B इस प्रस्ण का right answer हो जाएगा आए आगे देखते हैं कुशन number 27 27 में कह रहा है कि नीचे 4 संख्या समू में से तीन एक निच्चित प्रकार से समान है जबकि एक भिन है तो उस भिन अक्षर समू का चैन करें बताओ क्या होगा राइट एंसर क्या होगा देखो यहाँ पर अगर हम देखने तो D का मान कितना होता है 4 W का मान 23, J का मान 10, C का मान 3 एड़ करने पर कितना आएगा 26 और 34 ना और 10 चालिस कितना आजाएगा बताओ 40 ऐसे B में देखें तो S का मान 8, S का मान 19, N का मान 14 और J का मान 26 तो यहाँ पर अड़ करने पर कितना है 40, 10, 50, 50, 60, 60, 60 कितना आएगा सरसट आजाएगा कितना आ रहा है सरसट ऐसे C में चेक करेंगे तो B का मान 2, Y का मान 25, H का मान 8 और E का मान 5 कितना है यहाँ भी कितना आ रहा है 40, D में चेक करोगे तो U का मान 21, फिर F का मान 6, 1 फिर 12, एड़ करने पर कितना आ रहा है 12, 13, 6, 19, 20, कितना है का बताओ, 40 यहाँ भी आ रहा है तो यहाँ पर सब में 40 आ रहा है लेकिन option B में कितना रहा है 60, इसका मतलब option B क्या है, असंगत है, यह क्या है, हमारा right answer हो जाएगी, ठीक है, आगो देखो, अगला question हमारा क्या है, next question, 28, ठीक है, 28 का जो right answer है क्या होगा, क्या रहा है कि निमने समी करने को संतुलित करने के ल right answer क्या होगा, आप लोग बताइए, इस प्लस्न का right answer क्या होगा, तो इस प्लस्न का right answer होगा, तो इस प्लस्न का right answer होगा, यानि प्लस के स्थान पर minus और minus के स्थान पर plus कर देंगे, तो समी करने हमारा क्या हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा, देखो कैसे होगा, तो 25 मानस पर क्या जाएगा गुड़ा फिर यहां पर क्या होगा गुड़े के स्थान पर माइनस हो जाएगा भागे कितना होगा दस प्लस 35 और add करने पर कितना आना चाहिए 155 देखो यहाँ पर कितना होगा 10 यह कितना हो जाएगा 5 बार जाएगा यह कितना हो जाएगा 50 minus 5 प्लस कितना आएगा 35 बराबर कितना आना चाहिए 155 यहाँ पर add करने पर कितना आएगा add करने पर कितना आ रहा है कि कहीं गलत कर जाए क्या हमने है हमने गलत कर दिया क्या देखिए एड़ करने पर कितना आ रहा है तो 85 आएगा माइनस 5 करोगे तो हमने लगए कहीं गलती कर दिया फिर देखो एक बार से और आप से चेक करें इसमें देखो 25 और यहां पर क्या कर देंगे गुड़े 5 माइनस 50 भागे 10 प्लस 35 पराबर कितना ना चाहिए 105 यहां पर कितना हो जाएगा यह बचेगा 5 25 पंचे 125 हो जाएगा ठीक है माइनस 5 प्लस 35 अच्छा हमने गलती कर दिया था हमां गुड़ा करनने पर बराबर कितना चाहिए 105 यहां पर जोड़ें कितना आएगा 30 यानि 160 हाज आएगा माइनस 5 बराबर कितना आएगा 105 सही है ऑप्शन दी प्रस्ट में का राइट एंसर है ठीक है डी क्या है राइट चलिए आगे देखते हैं कुछ्छन नंबर नेस्ट कुछन नंबर 29 कह रहा बता होगा आप सब भी लोग कमेंट करेंगे बताओ क्या होगा देखो यहां पर अगर हम देखें तो इसकी तुलना किसे कर लेते हैं इससे कर लेते हैं इसकी तुलना फिर इससे करते हैं ठीक है फिर आगे हम तुलना कर लेंगे देखो यहां पर देखें तो A और E में संब पिर हम यहां देखें, यह और देखें, आई में तो प्लस 4 हो रहा है, आई और किसमें करें, आई और ओ में तो कितना हो रहा है, प्लस 6 हो रहा है, ना, 9 6 15 हो जाएगा, ना, ठीक है, एक बार कितना हुआ, एक बार हो रहा है, प्लस फोर उसके बार देखो, यहां पर कितना हो रहा है यहां पर कितना हुआ, एक सीकेंट मैं इसको थोड़ा से अलग लिखता हूँ देखो यहां पर, इसको मैं अलग करता हूँ, A, E, फिर क्या है, E E क्या है E I फिर क्या है I O फिर क्या है O U ठीक है देखो यहाँ पर देखें तो A और E तो कितना हो रहा है प्लस 4 E और I तो प्लस 4 हुआ यहाँ पर फिर I और E में देखें तो कितना हो रहा है प्लस 4 यहाँ भी हुआ ना 5 आ 9 फिर यहां पर कर देंगे कितना हो रहा है देखो पहले तो यहां पर हो जाएगा i और o में कितना हो रहा है प्लस 6 हो रहा है उसकी वाद यहां पर कर देंगे i और o में तो कितना हो रहा है यहां पर प्लस 6 हो रहा है फिर o और u में कर देंगे तो यहां पे कितना हो रहा है, प्लस 6, तो आगे भी क्या हो जाएगा, आगे भी ऐसे हो जाएगा, ठीक है, आप देखो यहां भी कि जब करोगे, इस recording, इसमें, इसमें जब करोगे, जो हुमारा दूसरा वाला है, यानि KQ, KQ फिर LR आएगा, फिर यहां पे question mark को जो आएगा हुमारा answer हो जाएगा, तो यहां में इसको अलग कर रहा हूँ, KQ, फिर क्या है LR, फिर क्या है question mark, तो जैसे वहां पे था, वैसे यहां भी कर देंगे, ठीक है, तो यहां पे कितना हो रहा है, K और L, कितना हो रहा है, प्लस 1, अच्छा, यहां प्लस 1 हो रहा है, प्लस 1, फ स्थान पर क्या आएगा, MS, MS यानि option number C, option number C इस प्रस्न का right answer हो जाएगा, ठीक है, तो आज के class में हम इतना ही बात करेंगे, और आपको class कैसी लगी, बिल्कुल comment करके जुरू बताईएगा, ठीक है, मिलते कल, जैहिन, नमस्कार. कि प्लस 2 आएगा, से खजे है, मिलते करेंगे, प्लस 1 ख Nevermind möchte नहीं में हम इतना ही, फिसकार क आएगा, si ॲान उटीक है, लिए Ε